राम राम सारे भैया ने। England versus Pakistan fourth T twenty match. और सबसे पहले भाई न्यूज़ सुन लो इस मैच की। दो बड़े खिलाड़ी हैं इंग्लैंड के, वो इस मैच को नहीं खेलेंगे, मिस करने वाले हैं। उन प्लेयरों का क्या नाम है वो नाम आपको मैं वीडियो में बताऊंगा मैं। तो भाई देखो, पहला मैच, वो मैच बारिश के कारण कैंसिल हो गया। दूसरा T20 मैच इंग्लैंड जीत गया तेईस रन से। तीसरा T20 मैच बारिश के कारण रद्द हो गया। और आज है चौथा T20 मैच। ये मैच कहाँ पर होगा, क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्या पिच रिपोर्ट रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन दो तीन मेंबर के मिनी जीएल के क्या रहने वाले हैं, वो सब आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना और भाई अपना चैनल है इसको कर लेना सब्सक्राइब, Duhan Fantasy House. सबसे पहले आपको क्या काम करना है, इस टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। ये है Duhan Fantasy House, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लेना। टीम आपको मिल जाएगी तो उसके बाद। England versus Pakistan fourth T twenty match, ये मैच आज है, वेन्यू है केनिंगटन स्टेडियम ओवल। अब न्यूज़ सुन लो। Jos Buttler expected to miss the match due to personal reason. Jofra Archer managing workload after a return from injury. तो भाई दो प्लेयर ऐसे हैं जो कि नहीं खेलने वाले हैं इंग्लैंड की तरफ से। और भाई यहाँ पर जोस बटलर, उनको बधाई हो। तो भाई न्यूज़ ये आ रही है कि भाई बच्चा होने वाला है, उनके घर में एक नया मेहमान आने वाला है। तो सबसे पहले भाई बटलर भाई आपको बहुत बहुत बधाई हो हमारी Duhan Fantasy House फैमिली की तरफ से। तो ये पिच देखो भाई, कैनिंगटन ओवल, ओवल की पिच पर बल्लेबाजों का बोलबाला रहता है। इंग्लैंड के बाकी मैदानों के मुकाबले यहाँ पर तेज़ी से रन बनते हैं। शुरुआत ओवरों में गेंद स्विंग भी होती है, ऐसे में बल्लेबाज अगर संयम के साथ खेले तो वह बड़ी पारी खेल सकते हैं। बीच के ओवरों में स्पिन गेंदबाजों को थोड़ी मदद मिल सकती है। तो भाई ये है पिच। जोस बटलर देखो भाई ये तो खेलेंगे नहीं, अगर खेलेंगे बाई चांस तो मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा मैं। और इससे पहले उन्होंने एक T20 मैच खेला है, बाकी दो मैच कैंसिल हो गए थे, उसमें चौरासी रन की पारी खेली। तो देख रहे हो ना भाई आप, ये इनका स्कोर देख लो, बाकी प्लेयरों का और जोस बटलर का सारे मिला देना तो भी चौरासी का टोटल मुश्किल हो पाएगा, मुश्किल।
जोस बटलर मुश्किल है, बाकी फिर भी चौरासी रन ठीक ठाक पारी है। तो भाई देख लेना टॉस के बाद, और पहले से ही अपनी टीम में मत रखना। ये तो भाई मैंने आपको दिखाया था कि भाई जोस बटलर के बिना इंग्लैंड टीम का ये हाल है। फिल सोल्ट तेरह, Will Jacks सैंतीस, जॉनी इक्कीस, हैरी ब्रुक एक, मोइन अली चार। हाँ, इस मैच में जोस बटलर ना खेले तो मोइन अली कैप्टनसी करेंगे। Liam Livingstone, Chris Jordan, Jofra Archer, Rashid और टोपली की बैटिंग नहीं आई। बॉलिंग देखो, टोपली तीन, मोइन अली दो, जोफ्रा दो, क्रिस जॉर्डन एक, डेथ स्पेशलिस्ट राशिद एक और लिविंगस्टन एक। तो सारे बॉलरों को विकेट मिल गया। ये है पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन। मोहम्मद रिजवान जीरो और जीरो वाला हीरो बन सकता है। सेम अयूब दो, बाबर आजम कैप्टन पाकिस्तान बत्तीस। बाबर आजम अगर साठ भी कर देंगे ना तो उसके लिए बॉल खेलेंगे चालीस। अगर देखो इस मैच में बत्तीस किए थे तो शायद उन्होंने छब्बीस बॉल खेली थी। तो ये नहीं कि भाई बाबर आजम ने अस्सी रन बनाए उसके लिए उन्होंने अड़तीस बॉल खेली, ये बहुत कम देखने को मिलेगा। उनका स्ट्राइक रेट एक सौ दस या फिर सौ इतना रहता है, ज़्यादा ताबड़तोड़ पारी नहीं खेलते। हाँ, टुक टुक करके आपको अच्छे पॉइंट दे जाएंगे। तो इस मैच में सेफ हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। और बाबर आजम से अच्छा मैं यहाँ पर फ़खर जमान को मानता हूँ भाई। मैंने बहुत बार देखा कि फ़खर जमान रन कर जाते हैं। बाबर आजम और फ़खर जमान इनमें से कहा जाना तो मुझे इस मैच में लगता है कि फ़खर जमान एक अच्छा पॉइंट दे जाएंगे। और फ़खर जमान को आप रखना मिनी जीएल में। आज़म खान, देखो भाई आज़म खान करेंगे विकेट कीपिंग, रिजवान नहीं करेंगे। इफ्तिकार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद यहाँ पर आमिर है, मोहम्मद आमिर पाँच रन, शाहीन अफरीदी नौ, इमाद वसीम बत्तीस, हैरिस रऊफ तीन। तो देखो यहाँ पर इफ्तिकार हैं, इमाद वसीम हैं बाईस, और थोड़ा बहुत बल्ला भाई यहाँ पर शाहीन अफरीदी भी घुमा लेते हैं। तो ये होगी प्लेइंग इलेवन। अब इनकी बॉलिंग देखते हैं। शाहीन अफरीदी तीन विकेट, इमाद वसीम दो, हैरिस रऊफ दो, मोहम्मद आमिर जीरो और शादाब खान को कोई विकेट नहीं मिला। शादाब खान ने पता कितने रन दिए? चार ओवरों में पिचपन रन और कोई विकेट नहीं। तो चार ओवरों में शादाब खान ने पिचपन रन दे दिए। मतलब बंदा भाई फॉर्म में नहीं है, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। सोच समझ कर अपनी टीम में लेना, मिनी जीएल में ट्राई कर लेना, आपको अच्छे पॉइंट दे के जाएगा। अब दोस्तों अपनी टीम बनाते हैं दो और तीन मेंबर की।
आ जाओ भाई, अपनी टीम बनाएंगे दो और तीन मेंबर की, और साथ में आपको मैं सीबीसी के ऑप्शन भी दूंगा, मिनी जीएल के। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर जोस बटलर की, ये नहीं खेलेंगे, फिर भी सिलेक्शन तिरासी का ही है। तो हाँ, एक काम करना, टॉस के बाद आप टेलीग्राम पर आ जाना, वहीं पर आपको मैं कंफर्म कर दूंगा कि खेलेंगे नहीं खेलेंगे। बाकी न्यूज़ तो ये कि भाई जोस बटलर नहीं खेलेंगे। अगर जोस बटलर ना खेले तो क्या क्या हो सकता है भाई, या तो सैम करन को मौका मिलेगा या फिर मार्क वुड इनको मौका मिलेगा। और एक प्लेयर है जोफ्रा आर्चर, ये भी नहीं खेलेगा। अगर जोफ्रा नहीं खेलेगा तो यहाँ पर मार्क वुड की एंट्री हो जाएगी इंग्लैंड की टीम में। अब यहाँ पर दो ही प्लेयर मुझे ठीक लगे, मोहम्मद रिजवान और सोल्ट। आजम खान, ये खिलाड़ी लीग में बहुत अच्छा खेलता है, फिफ्टी मारता है भाई तीस बॉल में, पच्चीस बॉल में, इक्कीस बॉल में, लेकिन पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट में भाई उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया जितना उनको करना चाहिए। तो फिर भी आप इनको ले लेना मिनी जीएल में, सिलेक्शन सिर्फ चार का ही है। सबसे सेफ मुझे लगे फिल सोल्ट और रिजवान। यहाँ पर बात की जाए बल्लेबाज की, तो सिर्फ यहाँ पर मैंने लिया है बाबर आजम को, Will Jacks को। आपके पास ऑप्शन है जोनी, फ़खर जमान, हैरी ब्रुक, सैम अयूब। उसके बाद नीचे भाई और कौन से ऑप्शन है, और कोई ऑप्शन है नहीं। आपको जो भी ऑप्शन ठीक लगे और उसको आप अपनी टीम में रख लेना, ठीक है भाई। तो भाई आप इनमें से किस किस को लोगे comment करो। अब देखो जोनी नंबर चार पे आएंगे, नंबर चार पे जोनी आएंगे और भाई आप इनको अपनी टीम में रखना। लास्ट मैच में जोनी ने इक्कीस रन की पारी खेली थी और यहाँ पर फ़खर जमान ने पारी खेली थी पैंतालीस की, तो ठीक ठाक है भाई। हैरी ब्रुक ताबड़तोड़ खिलाड़ी है भाई, ताबड़तोड़, मिनी जीएल में टीम में ज़रूर लेना। सेम अयूब लास्ट मैच में दो रन, तो भाई आपका जो मन करे उस प्लेयर को ले लेना। तीन मैंने रखे हैं ऑलराउंडर, शादाब खान, मोइन अली और यहाँ पर हैं इमाद वसीम। इफ्तिकार अहमद, इनको रखना मिनी जीएल में, लिविंगस्टन रखना मिनी जीएल में। अब देखो यहाँ पर सैम करन, इनको चांस मिल सकता खेलने का, किसकी जगह पर, जोस बटलर की जगह पर। उसके बाद हाँ ये तीन हो गए मेरे ऑलराउंडर। बॉलिंग की बात करते हैं, शाहीन अफरीदी, पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, आदिल रशीद खेलेंगे, अपनी टीम में रख सकती हो। जोफ्रा आर्चर, अब न्यूज़ ये है कि भाई जोफ्रा इस मैच को मिस करने वाले हैं, तो फिलहाल तब के लिए भी अपनी टीम में नहीं रखेंगे। अगर खेलेंगे वो चल जाएगा भाई टॉस के बाद पता, तो रख लेंगे टीम में। उसके बाद मैंने रखा है मोहम्मद आमिर को। मार्क वुड, देखो भाई अगर यहाँ पर जोफ्रा नहीं खेलेंगे तो सीधा मार्क वुड आ जाएंगे। अगर मार्क वुड मुझे खेलते दिखे, सैम करन मुझे खेलते दिखे, तो पाकिस्तान का एक बॉलर कम कर दूंगा मैं। हैरिस रऊफ डेथ में बॉलिंग करते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। क्रिस जॉर्डन भले लास्ट में एक विकेट मिला हो, लेकिन भाई ये खिलाड़ी ना डेथ का स्पेशलिस्ट है, डेथ स्पेशलिस्ट। और उसके बाद रेस टॉपलेन को भी आप अपनी टीम में रख सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अब देखते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के कितने दावेदार हैं। सोल्ट आठ का सिलेक्शन, रिजवान चार, Will Jacks पंद्रह, बाबर आजम आठ। आठ का सिलेक्शन भाई मैंने तो बहुत कम देखा भी इनका सिलेक्शन इतना, नहीं तो बीस पच्चीस तो रह जाता है। इमाद वसीम तीन, मोइन अली तीन और शादाब खान एक और शाहीन शाह अफरीदी दस। ये है भाई सिलेक्शन। अब अपनी टीम देखते भाई कैसी बनी है। Mohammad Rizwan, Salt, Babar Azam, Will Jacks, Shadab Khan, Moeen Ali, Imad Wasim, Shaheen, Amir, Rauf और जॉर्डन। अगर यहाँ पर मुझे खेलते दिखाई दिए टॉस के बाद सैम करन, तो मैं किसी एक खिलाड़ी को बाहर कर दूंगा पाकिस्तान के बॉलर को, या फिर मार्क वुड को रखूंगा मैं। अब दो तीन मेंबर के सेफ सी देखते हैं भाई। सबसे पहले बात करते हैं मिनी जीएल की। ये तीन मुझे बहुत अच्छे लगे भाई सेफ सीवीसी मिनी जीएल की, बॉलिंग और बैटिंग। उसके बाद अगर पहले बॉलिंग हो इंग्लैंड की तो आप यहाँ पर क्रिस जॉर्डन को सीवीसी रख लेना और पाकिस्तान की तरफ से हैरिस रऊफ ये करेंगे डेथ में बॉलिंग। दो तीन मेंबर के लिए मुझे ठीक लगे, बाबर आजम, मोइन अली, ये मुझे ठीक लगे। तो भैया आपका सीवीसी कौन रहने वाला है comment कर देना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, धन्यवाद। और इसके बाद हमारी एक और वीडियो आएगी शॉर्ट्स वीडियो, उसको भी देखना मत भूलना।